गुड इवनिंग बच्चों, कैसे हैं आप सब? आज की क्लास में हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं और उस टॉपिक का नाम है aditya L1। सबसे पहले तो मैं आप सबको और खुद को भी बधाई देना चाहूंगी कि दो हफ्ते भी अभी चंद्रयान की सफलता को नहीं बीते हैं और इसरो ने एक और धमाका कर दिया है और कितनी खुशखबरी की बात है। और ये है हमारा सूरज पे जाने वाला पहला मिशन। इसके बारे में हम लोग डिटेल बात करेंगे कि ये मिशन भेजने की हमें ज़रूरत क्यों है, क्या फ़ायदे होंगे, ये क्या-क्या अपने साथ कौन-कौन से उपकरण लेके जा रहे हैं, उन उपकरणों का काम क्या होगा, क्या ये चंद्रयान तीन के जैसे, जैसे चंद्रयान तीन ने चांद पर लैंडिंग की, क्या aditya L1 भी सूरज पर लैंडिंग करेगा? अगर ये लैंडिंग नहीं करेगा तो वो कौन सी जगह है जहां पर इसको रखा जाएगा, उसका नाम क्या है, ये सारी बातों के बारे में हम लोग डिटेल डिस्कस करने वाले हैं। और आज की क्लास के लिए मैं माफ़ी चाहूँगी आपसे, मैं आपके कमेंट्स नहीं देख पाऊंगी, कमेंट्स बॉक्स वाला मेरा काम नहीं कर रहा है, टेक्निकल कुछ दिक्कत, लेकिन आप लोग आंसर ज़रूर देंगे ताकि क्लास के बाद मुझे पता रहे कि आप लोगों ने क्या-क्या आंसर दिया। ध्यान से आप लोग पढ़ेंगे। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप STATE PCS दे रहे हैं, एनडीए CDS है या आईएएस की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी एग्जाम की तैयारी भी नहीं कर रहे हैं, फिर भी आपको इन चीज़ों की जानकारी होना बेहद ज़रूरी है। आज हम लोग L, aditya L1 mission के बारे में पूरी डिटेल हम लोग पढ़ने वाले हैं। पांच पांच क्वेश्चन करके हम लोग, अ, लगभग बीस से पच्चीस क्वेश्चन के फॉर्म में हम लोग पढ़ेंगे ताकि एक भी पॉइंट ऐसा ना हो जाके जो कि छूट जाए एग्जाम ओरिएंटेड। शुरू करते हैं हम लोग। पहले पांच क्वेश्चन आपके सामने हैं। aditya L1 mission है क्या, यानी किससे संबंधित है, इस मिशन का नाम aditya L1 ही क्यों रखा गया है, एल वन में एल का क्या मतलब है, एल वन पृथ्वी से कितनी दूरी पर है और सूर्य मिशन भेजने वाला भारत एशिया का कौन नंबर का देश बन गया है, यानी इससे पहले एशिया महाद्वीप के किन किन देशों ने सूरज पर मिशन भेजा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले, ये मिशन किसके बारे में है, aditya L1 mission किसके बारे में है, तो ये किसके बारे में है, सूरज के बारे में है, सूर्य के बारे में। तो अब दूसरा क्वेश्चन आता है, इसका नाम aditya L1 ही क्यों रखा गया है? जब हमने चंद्रमा पे मिशन भेजा, चंद्रयान वन, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री, यानी चंद्रयान ही रखा गया, यहाँ क्यों नहीं रखा गया सूरज, सूरज मिशन फर्स्ट, सूरज मिशन ऐसे करके? इसको भी समझते हैं क्या है। आदित्य का मतलब भी सूरज होता है। जब हम लोग देखेंगे संस्कृत लैंग्वेज में, संस्कृत भाषा में आदित्य का मतलब होता है सूरज या सूर्य। जब शुरुआत में इस मिशन को लॉन्च करने की बात हुई, इसका प्लानिंग किया गया, तो इसका नाम था आदित्य वन। इसका नाम क्या रखा गया था? सिर्फ आदित्य वन रखा गया था, एल नहीं रखा गया था।
अब हम जानेंगे इस एल के बारे में। आदित्य तो ठीक है, हम लोगों ने बात की, डिस्कस किया कि संस्कृत भाषा में आदित्य का मतलब सूरज होता है, इसलिए सूरज पे जो भी मिशन हमारे जाएंगे तो उनका नाम आदित्य जरूर होगा। आदित्य देखते ही आप समझ जाएंगे कि ये मिशन तो भाई सूरज के लिए है, ठीक है। एल का मतलब क्या होता है? आपसे दूसरा क्वेश्चन, इस मिशन का नाम आदित्य वन क्यों रखा गया, मैंने डिस्कस किया। एल वन में एल का क्या मतलब होगा? एल को हम लोग बोलते हैं लोरेंज पॉइंट, लेकिन इसको सिंपल भाषा में समझते हैं बिल्कुल। लोरेंज पॉइंट मतलब क्या होगा? अगर दो पिंड हैं, कोई भी दो पिंड हैं, ग्रह उपग्रह, कोई भी दो पिंड हैं, सारे पिंड के पास अपना गुरुत्वाकर्षण बल होता है, जिसके कारण हम लोग पृथ्वी पे उड़ते नहीं हैं, यहीं पे रखे रहते हैं ना। गुरुत्वाकर्षण बल सारे पिंड में होगा। ये ऐसा पॉइंट है जहां दो पिंड के बीच में, यानी ऐसे हम लोग इसको समझेंगे। मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिख दिया, ये है आपका सूरज और ये है आपका पृथ्वी। ये आपने लिखा, ये है पृथ्वी यानी अर्थ है यहाँ पे, और यहाँ पे है आपका सूरज यानी सूर्य। सारे पिंड अपनी ओर खींचते हैं वस्तुओं को, हम लोग क्या बोलते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल। मान लीजिए सूरज खींच रहा है और यहाँ तक है उनका गुरुत्वाकर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल। पृथ्वी भी अपनी ओर खींचेगी। ये बचपन से हम लोग पढ़ते आ रहे हैं कि पेड़ से फल नीचे क्यों गिर जाते हैं, ऊपर क्यों नहीं जाते हैं, तो ये क्या है, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल है। तो सारे पिंड, जितने भी पिंड होंगे ब्रह्मांड में, सबका क्या होता है, अपना गुरुत्वाकर्षण बल होता है, यानी वो चीजों को अपनी तरफ खींचते हैं। ऐसे ही पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल है। एक ऐसा पॉइंट यहाँ पे आएगा जहां पर ना तो सूरज का गुरुत्वाकर्षण बल काम करेगा और ना ही पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल काम करेगा। वो ऐसा पॉइंट है जहां पर अगर चीज रख दी जाएगी तो वो वहीं पे बनी रहेगी, जितने दिन के लिए भी उसको रखा गया वो वहीं बनी रहेगी, ना वो सूरज की तरफ आकर्षित होगी और ना ही पृथ्वी की तरफ आरक्षित, आकर्षित होगी। और उस पॉइंट को नाम दिया गया है लोरेंज पॉइंट, लोरेंज पॉइंट, और इसी को हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं एल। ऐसे कितने पॉइंट हैं, जब भी हम मिशन भेजेंगे, कोई भी धरती में से कोई भी, मान लीजिए किसी भी देश का मिशन जाएगा तो इसी पॉइंट पे कहीं पे रखा जाएगा। कितने सारे पॉइंट्स हैं यहाँ, पांच पॉइंट्स हैं जिनका हम लोग जिक्र करेंगे और वो पांचों पॉइंट में ही कहीं ना कहीं रखा जाएगा। इसको एल वन को यहीं पे क्यों रखा गया, इसके बारे में भी हम लोग बात करते हैं। पहले पहले पॉइंटों को आप समझेंगे कि वो पांच पॉइंट कौन कौन से हैं। इसकी कंडीशन को एक बार देख लेंगे। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि एल पॉइंट लोरेंज पॉइंट की संख्या कितनी है। तो लोरेंज पॉइंट की संख्या कितनी है सबसे पहले जान लेंगे। लोरेंज पॉइंट की संख्या होती है पांच। वो कहाँ कहाँ होंगे एक बार लोकेशन इसको देखेंगे तब आप जान पाएंगे कि इसको क्यों रखा गया। यहां हम रखते हैं सूरज को, यानी ये है आपका सूरज।
यहाँ पे है सूर्य और यहाँ पे हमने रखा है पृथ्वी को, यानी ये है हमारी प्यारी पृथ्वी। और ये पॉइंट्स कहाँ कहाँ पे हैं इनके बारे में आप जरूर जानेंगे कि ये पॉइंट कहाँ पे हैं, तभी आप समझ पाएंगे चीजों को। तो ये पॉइंट आपके अगर हम लोग देखते हैं, सूरज से आप देखेंगे एक सीधी लाइन ऐसे खींचेंगे, यहाँ पे एल पॉइंट है, एल वन जिसको हम लोग बोलते हैं, और यहीं पे रखा गया हमारे उपग्रह को एल वन। पृथ्वी के अगर उधर साइड हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे एक पॉइंट मिलेगा जिसको बोलते हैं एल टू। ये दो पॉइंट यहाँ पे होंगे, एक यहाँ पे होगा एल थ्री, यहाँ पे होगा एल फोर और यहाँ पे होगा एल फाइव। यानी ये पांचों ऐसे पॉइंट हैं जिसमें से कहीं पे भी अगर रखा जाता है किसी भी आइटम को तो वो वहीं पे बना रहेगा, ठीक है। इसलिए आसान होगा किसी भी चीज का निरीक्षण करना, उसका ऑब्जर्वेशन करना। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हमारा जो आदित्य गया है, आदित्य मतलब सूरज यान जो है आपका सूरज मिशन, तो उसको कहाँ रखा गया, यहाँ पे रखा गया एल पॉइंट पे। और इस एल पॉइंट पे अगर किसी भी चीज को रखा जाता है तो इसका सबसे अच्छा क्या होगा प्रभाव, एल वन पे अगर कोई चीज रखी गई है, किसी मिशन को अगर यहाँ पे रखा गया एयरक्राफ्ट को, तो सूरज ग्रहण का, चंद्र ग्रहण का कोई भी फर्क इस पे नहीं पड़ेगा, यानी चौबीस के चौबीस घंटे हमें ये इमेज भेजता रहेगा। अभी हम बात करेंगे उनके कितने सारे उपकरण लेके गए हैं, उनका अलग-अलग काम क्या होगा, आगे के अभी करते हैं हम लोग आगे के क्वेश्चन में इसको डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट आपसे क्या पूछा गया, सूर्य मिशन भेजने वाला भारत एशिया का कौन सा देश है? ये बहुत ही खुशी की बात है और बहुत ही प्राउड फील करने वाली बात है, बहुत ही गर्व फील करने वाली बात है कि पूरे एशिया महाद्वीप का भारत इकलौता ऐसा देश है जिसने सूरज पर कोई भी मिशन भेजा है, यानी पहला देश है भारत। अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन सा देश है, तो भारत ये मिशन भेजने वाला पहला देश है, यानी अभी तक एशिया महाद्वीप के किसी भी देश ने मिशन नहीं भेजा है सूरज के लिए। पांचों क्वेश्चन अगर आपको समझ में आ गए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे कि आपको समझ में आ गया है। लोरेंज पॉइंट आपको समझ में आया है कि नहीं, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। लोरेंज पॉइंट का सिंपल सा मतलब है, देसी भाषा में अगर इसको समझेंगे, लोरेंज नाम तो एक आदमी के नाम पे, अभी बात करेंगे किसके नाम पे उनको रखा गया है। लोरेंज पॉइंट का मतलब है जब दो पिंड है, मान लीजिए ये सूरज है, ये पृथ्वी है, कोई भी पिंड हो सकता है, वो जरूरी नहीं कि सूरज पृथ्वी ही होंगे, सबका अपना गुरुत्वाकर्षण बल होगा, यानी वो चीजों को अपनी ओर खींचेंगे। एक ऐसा पॉइंट इन दोनों के बीच में आएगा जहां पे ना तो इस पिंड का गुरुत्वाकर्षण बल काम करेगा और ना ही इस वाले का काम करेगा, और जो चीज यहाँ पे रख दी जाएगी वो किसी की तरफ आकर्षित नहीं होगी, किसी की तरफ खींचेगी नहीं। उस पॉइंट को हम बोलते हैं लोरेंज पॉइंट। क्लियर है? अब आगे के क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि और क्या क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं।
फिर पांच छह क्वेश्चन पे डिस्कस करेंगे। तो आगे आपसे क्या पूछा गया, लोरेंज पॉइंट की संख्या कितनी है। तो इस क्वेश्चन के बारे में मैंने अभी अभी बताया आपसे। लोरेंज पॉइंट की संख्या अगर आपसे पूछ ली जाए तो कितने प्रकार के लोरेंज पॉइंट हैं, तो पांच, यानी L one two three four five. अभी मैंने करके आपको दिखाया कि कौन कौन से लोरेंज पॉइंट हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है, अगले क्वेश्चन के बारे में चलते हैं। ये आपसे पूछा गया एल वन को किस कक्षा में रखा जाएगा। अब आपसे सवाल पूछ लिया गया कि एल वन को किस कक्षा में रखा जाएगा, तो जहां चीजें घूमेंगी नहीं, आकर्षित नहीं होंगी, यानी वो एक वैकेंट वाली जगह है, खाली जगह है, उसको हम लोग बोलते हैं हलो कक्षा यानी हेलो ऑर्बिट। तो आपका आंसर क्या आएगा, एल वन जो भेजा, आदित्य वन जो भेजा गया है उसको कहाँ रखा जाएगा, हेलो ऑर्बिट में रखा जाएगा। तो इसको याद रख लेंगे, हेलो ऑर्बिट या हेलो कक्षा। aditya L1 को किस यान से लॉन्च किया गया है, बहुत जरूरी आपको, आपको पूछ लिया गया है। आपसे चंद्रयान के बारे में भी मैंने पढ़ा था, आपको किस यान से भेजा गया। यहाँ आपसे पूछा गया है कि जो उसको भेजा गया है वो किस यान से भेजा गया है, किसी चीज में रख के भेजा जाएगा ना भाई, तो आपको उस यान का नाम बताना है किसमें भेजा गया है। तो ये आप याद रखेंगे, इसका नाम है P S L V C fifty seven, P S L V C fifty seven इसका नाम है, इसी में रख के उसको भेजा गया। तो ये भी नाम इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जाएगा, क्योंकि जब भी कोई चीज़ पहली बार होगी, वर्ल्ड लेवल पे होगी, भारत में होगी, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। और दो सफल अभियान इसरो कर चुका है। सबसे पहली बात, इसरो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। इसरो के बारे में एक एक जानकारी आपको होनी चाहिए। कुछ भी अगर पढ़ना है तो मेरे वीडियो पे हैं, सक्सेस इंडिया के चैनल पे आप जाके वहां देख सकते हैं। दूसरा मिशन हुआ हमारा चंद्रयान तीन। वो क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पे जाने वाला भारत पहला देश है। अभी तक सिर्फ उत्तर ध्रुव पे यानी नॉर्थ की हम लोग बात कर रहे थे, तो इसलिए चंद्रमा के बारे में भी सारी जानकारी आपको होनी चाहिए। पृथ्वी से कितनी दूर है, कौन कौन से उपग्रह, सारी चीजें हम लोग उसके बारे में बात करेंगे। अब आ गया आपका सूरज के बारे में पहला मिशन, तो सूरज की भी सारी बातें आपको जाननी है, उसकी कितनी परतें हैं, हम पृथ्वी से कितनी दूर है, कैसी कैसी रेज निकलती है, अगर वो पृथ्वी पे आएंगे तो हमें क्या प्रभावित करेंगी, क्या क्या चीजें होंगी, तो उसकी सारी स्टडी जरूरी होगी, उससे क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अगला क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया, मिशन के साथ कितने उपकरण या पेलोड साथ में जा रहे हैं। अगर मिशन भेजा गया तो कोई चीजें भेजी जाएंगी ना भाई, कोई फोटो देगा, कोई कुछ करेगा, जिसका काम होगा निगरानी करना, तो ऐसे कितने उपकरण भेजे गए हैं, सात पेलोड भेजे गए हैं। अगर संख्या आपको पूछेगा तो आपको याद रखना है सात भेजे गए हैं।
कौन कौन से सात हैं उसके नाम भी हम लोग डिस्कस करेंगे, उनका काम क्या है, क्यों साथ भेजेंगे, सातों का अलग अलग काम क्या है वो भी बात करेंगे। इतनी डिटेल के लिए एक अलग से मैंने वीडियो बना दिया है। जिन बच्चों को STATE PCS देना है, आईएएस देना है, उनको इतना डिटेल में जाना पड़ेगा। वन डे एग्जाम की तैयारी करने वालों को सिर्फ इतना पूछेगा कितने दिए गए, या उनका नाम दे दिया जाएगा और उनका फुल फॉर्म आपसे पूछ लिया जाएगा कि इसका फुल फॉर्म क्या होगा। लेकिन पीसीएस के लिए और आपको आईएएस के लिए डिटेल पढ़ना पड़ेगा, उसके लिए आप वीडियो देख लेंगे पूरा, ठीक है। आगे हम लोग बात करते हैं aditya L1 mission को कहाँ से लॉन्च किया गया। एक ही याद रखेंगे बात, जब भी स्पेस में कोई भी मिशन हमारे जाएंगे, चाहे वो चंद्रमा पे जा रहे हैं, सूरज पे जा रहे हैं, मंगल पे जा रहे हैं, स्पेस में कहीं पे भी जा रहे हैं, तो कहाँ से लॉन्च होंगे? एक जगह है श्रीहरिकोटा। इस जगह का नाम याद रख लेंगे, जब भी मिशन होगा तो आपका नाम होगा श्रीहरिकोटा। और श्रीहरिकोटा तो ये जगह का नाम है। आप कमेंट्स करके मुझे बताएंगे ये किस राज्य में है, किस राज्य में है, आप इसका नाम मुझे बताएंगे। श्रीहरिकोटा में उस सेंटर का नाम क्या है जिस सेंटर से ये उपग्रह भेजे जा रहे हैं, ये मिशन भेजे जाते हैं, तो उसका नाम है सतीश धवन, सतीश धवन स्पेस सेंटर। इस नाम को भी याद रख लेंगे, सतीश धवन स्पेस सेंटर। राज्य का नाम लिखते रहे भाई कमेंट में, सतीश धवन स्पेस सेंटर यहीं से लॉन्च किए जाएंगे, चाहे वो चंद्रयान वन हो, टू हो, कोई स्पेस एयरक्राफ्ट हो, मून के लिए मंगलयान होगा, जो भी होगा सारा यहीं से लॉन्च किया जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे हम लोग डिस्कस करते हैं। इनमें से किसी भी तरह की अगर कोई दिक्कत है, दस क्वेश्चन के बारे में हमने अभी बात की है, इसके बारे में अगर कुछ भी चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ लेंगे, उसका जवाब मैं बाद में दे पाऊंगी। आज मैं देख नहीं पा रही हूँ कमेंट्स, लेकिन कमेंट्स का आपको रिप्लाई जरूर मिल जाएगा। अभी नहीं मिलेगा आपको, कल मिल जाएगा, रात में मिल जाएगा, लेकिन आप कमेंट्स जरूर करते रहेंगे कि आप चीज़ों को समझ पा रहे हैं या नहीं समझ, ठीक है। आगे की सीरीज को हम लोग देखते हैं कि कौन-कौन से और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। जब तक आपको वर्ड की जानकारी नहीं होगी, वर्ड पे क्लैरिफिकेशन नहीं होगा, तब तक आप चीज़ों को समझ नहीं पाएंगे। तो एक एक वर्ड को समझेंगे कि इसका मीनिंग क्या है, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे के क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। आगे क्वेश्चन आपसे क्या, सूर्य के तापमान को किससे मापा जाता है? ये सूरज के बारे में बेसिक जानकारी है, इसके बारे में भी हम जानेंगे कि सूरज का जो तापमान है उसको मापने का यंत्र होता है, उसका क्या नाम है, तो उसका नाम क्या होगा, पैरोमीटर। पैरोमीटर से सूरज के तापमान को नापा जाएगा। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? अब ये चीजें इंपॉर्टेंट हो गई हैं। पहले तो ये आठवीं दसवीं तक आपको पढ़नी होती थी, लेकिन सूरज पे मिशन जा रहा है तो सूरज की सारी बातें इंपॉर्टेंट होंगी। तो सूरज के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना टाइम लगता है? आठ मिनट और सोलह सेकंड का टाइम लगेगा, आठ मिनट और सोलह सेकंड। फिर आपसे पूछा गया सूर्य और पृथ्वी के बीच अधिकतम दूरी को क्या कहते हैं? क्या पूछा गया है कि जब सूरज, आप जानते हैं कि पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है, ठीक है, तो आपको ये बताना है वो कौन सा दिन होगा और उसका नाम क्या रखा जाएगा जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में दूरी सबसे ज्यादा होगी। यानी आप ऐसे समझेंगे, मान लीजिए ये है सूरज और ये है आपकी पृथ्वी। एक, एक टाइम ऐसा आएगा जब पृथ्वी अधिकतम दूरी पे होगी, यानी सबसे ज्यादा दूरी पर होगी सूरज से। इसको हम लोग क्या नाम बोलेंगे, तो इसका नाम है अपसौर। इसका नाम होता है अपसौर। एक कंडीशन ऐसी होगी जब पृथ्वी, मान लीजिए पृथ्वी यहाँ पे है और पृथ्वी सबसे कम दूरी पर होगी, न्यूनतम दूरी पर होगी, किससे, सूरज से। और इस कंडीशन का जो नाम होगा उसका नाम है उपसौर। उसको हम लोग बोलते हैं उपसौर। अब क्वेश्चन आपसे अगला ये भी पूछ सकता है कि ये वाली कंडीशन किस दिन होगी, वो कौन सा दिन होगा जिस दिन सबसे ज्यादा अधिक दूरी पर होगा सूरज से पृथ्वी, तो ये होता है आपका 4 जुलाई के दिन। हर वर्ष 4 जुलाई को सूरज और पृथ्वी के बीच की जो दूरी होगी वो अधिकतम होगी, जिसको हम लोग अपसौर के नाम से जानते हैं। फिर आपसे पूछा जाएगा कि वो कौन सा दिन होगा जब पृथ्वी और सूरज के बीच की दूरी सबसे कम होगी, और वो दिन होगा आपका 3 जनवरी। 3 जनवरी, हर साल 3 जनवरी के दिन सूरज सबसे करीब होगा पृथ्वी के, और उसको हम लोग जो नाम देते हैं उसका नाम है अपसौर। ऐसा क्यों होता है ये हम लोग ज्योग्राफी की क्लास में पढ़ेंगे, ऐसे क्या-क्या कारण हैं ये इतना नज़दीक आ जा रहा है और इतना दूर क्यों चला जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, इसमें क्या दिया गया है आपका, सूर्य पृथ्वी से कितने गुना बड़ा है। जब हम पृथ्वी से सूरज को देखते हैं तो हमें छोटा सा गोला दिखाई देता है लाल कलर का, लेकिन आपको जानना है एग्जैक्ट कि कितना बड़ा है। अगर पृथ्वी की बात करें और सूरज की तुलना करेंगे तो पृथ्वी और सूरज के बीच में कितना है, तो कितना गुना है, 109 गुना बड़ा है। 109 गुना पृथ्वी से ज्यादा बड़ा है। इसका मतलब क्या है, जब हम 13 लाख पृथ्वी को, 13 लाख पृथ्वी को इकट्ठा कर दें, उतना स्पेस बना दें, 13 लाख पृथ्वी को जब कंबाइंड कर देंगे, उस साइज का है हमारा सूरज। सूरज का आप आकार जान गए हैं कि कितना ज्यादा है, कितना छोटा क्यों दिखाई देता है, कितनी दूरी पर है ये, तो ये है आपके कितनी दूरी पर, जरा बताएंगे भाई, दूरी बताएंगे सूरज और पृथ्वी के बीच की दूरी। कुछ काम आप खुद से करेंगे होमवर्क, आप जानते हैं बीच बीच में मैं आपको होमवर्क देती रहती हूँ ताकि आप यूज करें, थोड़ा पढ़ाई करें, कहीं से भी करें, वो दिक्कत नहीं है। क्या पूछा मैंने आपसे, इसकी जरूरत अभी पड़ेगी जब हम बात करेंगे एल वन पॉइंट पृथ्वी से कितनी दूरी पर है, और जहां पे हम ये रख रहे हैं aditya L1, वो पृथ्वी से नजदीक है और सूरज से दूर है।
जब हम, जब आप ये जान लेंगे कि सूरज पृथ्वी से कितना दूर है और एल पॉइंट पृथ्वी से कितना दूर है, तो आपको अंतर समझ में आएगा कि ये डिफरेंस क्यों है। बात करेंगे आगे हम लोग। फिर क्या पूछा गया आपसे, सूरज पृथ्वी से कितने गुना बड़ा है, तो ये हो गया। सूरज की कितनी परतें होती हैं और कौन कौन सी, ये जानना जरूरी है, तभी आप समझ पाएंगे कि मिशन हम भेज क्यों रहे हैं। हमें पता तो हो कि मिशन भेजने का क्या रीजन है, क्या क्या काम किया जाएगा, कौन सी परतों के बारे में हमारा मिशन काम करेगा। मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि सात उपकरण लेके जा रहा है अपने साथ में। उन सात उपकरण के क्या होंगे, वो सातों के साथ सूरज का निरीक्षण नहीं करेंगे, उनमें से सिर्फ चार उपकरण ऐसे होंगे जो सूरज का ऑब्जर्वेशन करेंगे। तीन उपकरण होंगे जो कि इस ऑर्बिट का करेंगे जहां पे रखा गया एल वन, एल वन के बारे में पूरी जांच करेंगे कि वहां का क्या सिस्टम। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकते हैं कि सूरज के लिए कितना है, चार उपकरण है, कौन कौन से हैं, आगे के स्लाइड में हम लोग बात करते हैं। पहले उन उपकरणों के नाम देख लेते हैं ताकि आपको पता रहे, और बाद में हम बात करेंगे जब सारी बातें समझ लेंगे, जब परतों के बारे में जान लेंगे और आपको वो सातों उपकरण दिख जाएंगे, उनके काम क्या-क्या हैं, तब हम जानेंगे कि सूरज मिशन आखिर क्यों भेज रहे हैं, इसके भेजने से हमें क्या-क्या बेनिफिट्स होंगे, क्या फ़ायदा होगा हमें, सारी चीज़ों के बारे में जानते हैं। तो एक बार आप देखेंगे उसको, यानी उपकरणों के बारे में आप जानेंगे कि कौन से उपकरण हैं। ये वाला स्लाइड अगर आप सही से देख पा रहे हैं, इसी में दिया गया आपके वो सात पेलोड जिनको बोलते हैं और जिनको हिंदी में हम कहेंगे उपकरण, यानी ये ये चीजें ये लेके जा रहे हैं। जैसे हम लोग नॉर्मल अगर बात करें कि हमारे पास क्या-क्या होगा, क्लास लेने के लिए क्या-क्या होगा, डिजिटल बोर्ड होगा, कमेंट्स के लिए एक एलईडी लगा होगा, सिस्टम अलग से लगा, कैमरा अलग से लगा, तभी काम कर पाएंगे। ऐसे ही ये जो मिशन गया है तो इसके पास क्या-क्या सामान है, कौन-कौन से पेलोड है, कौन-कौन से वो उपकरण है जिससे वो काम करेगा जाके वहां पे। तो ये सात उपकरण आपके हैं और सात उपकरण के बारे में हम लोग बात करते हैं। पहला उपकरण ये आपके देख पा रहे हैं आप A S P E X, ASPEX, इसका पहला उपकरण यहाँ पे है। दूसरा यहाँ पे होगा, इसके नाम से ही आपको पता चलेगा, डिटेल जब हम लोग करेंगे इसके लिए आपको अलग से वीडियो देखना पड़ेगा क्योंकि पूरा डिटेल पढ़ाना पड़ेगा, कम से कम आधा पौना घंटा का वीडियो होगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं एच ई एल वन, ये एल वन जो आपको दिख रहा है यहाँ पे, अगर आप लिस्ट भी चेक करेंगे एल वन मतलब ये सूरज का निरीक्षण नहीं करेंगे, ये किसका निरीक्षण करेंगे, जिस पॉइंट पे इसको रखा जाएगा, यानी एल वन लोरेंज वन वाला जो है वहां पे, यानी हालो ऑर्बिट के बारे में पूरी जानकारी देगा। तो इसके नाम में ही ये लिखा हुआ है, तो ये दूसरा उपकरण साथ में ये वाला जा रहा है। तीसरा उपकरण यहाँ पे देखेंगे शूट, एस यू आई टी।
चौथा उपकरण आपके सामने है वी ई एल सी। और पांचवा उपकरण है जिसका नाम बहुत ही इंटरेस्टिंग है, और ये पापा मतलब पिताजी नहीं है, बापूजी नहीं है, फादर नहीं है, ठीक है, ये फुल फॉर्म है। इसके बारे में बात करेंगे कि इसका मतलब क्या है। तो इसका नाम बड़ा इंटरेस्टिंग रखा गया है, इस उपकरण का नाम है पापा जी, जी नहीं है, ठीक है। क्या उपकरण का नाम क्या है पांचवें उपकरण का? पापा, P A P A, spelling भी सेम है लेकिन इसका मतलब अलग है। और एक उपकरण यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, ये छठा उपकरण आपके सामने है। सातवां उपकरण आपके सामने यहाँ पे है सोलेक्स। इन उपकरणों के बारे में अगर आपको डिटेल जानना है, बिल्कुल एक एक बात के बारे में जानना है, ये क्या क्या काम करेंगे, कौन कौन सा सूरज के ऊपर काम करेगा और सूरज के बारे में काम करेगा तो क्या काम उसका है, किस किसका काम फोटो भेजने का है, किसका काम क्या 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 है, तो उसके लिए आप अलग से वीडियो देख लेंगे। इस क्लास में अभी नहीं करूंगी क्योंकि क्लास फिर कई घंटे की हो जाएगी। बस इनकी हम लोग फुल फॉर्म देख लेते हैं कि इनके मतलब क्या क्या होंगे। ये दिया पापा के फुल फॉर्म आप देख लेंगे, बाकी आप पढ़ लेंगे क्या है इसका। Plasma analyser package for aditya, ये प्लाज्मा के बारे में सारा निरीक्षण करेंगे और इसका बहुत इंटरेस्टिंग नाम मुझे लगा, आपको भी लगा होगा, है ना। तो ये सबकी फुल फॉर्म दी गई है, आप इसको सिर्फ रीड कर लेंगे, कभी किसी एग्जाम में अगर आपसे पूछ लिया जाए तो आपको पता रहे। आगे एक बार हम लोग देखते हैं सूरज की परतों के बारे में। सूरज की कितनी सारी परतें होती हैं उसके बारे में थोड़ा आप देखेंगे ताकि आपको आगे करने में दिक्कत नहीं आएगी। तो अगर टोटल परतों की हम लोग बात करेंगे, टोटल लेयर की बात करते हैं अगर सूरज की, तो वो होंगी सेवन। लेकिन सेवन का अध्ययन नहीं किया जाएगा। जैसे हम पृथ्वी के बारे में अगर पढ़ते हैं, मैंने आपको दिया भी है सामने पिक्चर, अगर पृथ्वी की बात करेंगे, धरती की हम लोग बात करेंगे, तो कुछ लेयर के बारे में हम पढ़ते हैं, नीचे की लेयर के बारे में, यानी इंटरनल लेयर होंगी, आंतरिक परतें होंगी पृथ्वी की। ऐसे ही सूरज की भी कुछ आंतरिक परतें होंगी, उनके बारे में नहीं काम करना है। अभी किसके बारे में काम करेंगे? बाह्य परतों के बारे में काम करेंगे। जैसे हम लोग किस पे रहते हैं, भूपर्पटी पे, और उसके बाद इन्वायरमेंट, और इसका हम लोग डिस्कस करते हैं एटमॉस्फेयर के बारे में। ऐसे ही सूरज का कोई एटमॉस्फेयर तो होगा नहीं, क्योंकि हर जगह क्या होगा, गर्म ही वातावरण होगा। लेकिन उसके ऊपर की जो जितनी लेयर्स है उनके बारे में बात करेंगे हम लोग, और उसी के बारे में मिशन भी काम करेगा हमारा। जैसे पृथ्वी की है कोर, यानी सबसे नीचे वाली है, फिर inner core, outer core, mantle, crust, और इसके बाद हम लोग पृथ्वी के वातावरण के बारे में आएंगे। ऐसे ही सूरज की जब हम लोग बात करेंगे तो इसकी भी ऐसे देखेंगे आप तो सात परतें आपको दिखाई दे रहे होंगे। ये इंटरनल परतें हैं, ये वाली अगर देखेंगे सबसे अंदर की जो परत है उसका नाम भी क्या है, कोर नाम है उसका।
ये है सबसे अंदर वाला, अगर आप देख पा रहे हैं सबसे लाल वाला भाग आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे, इसको क्या बोलते हैं, ये है पृथ्वी, ये है सूरज की कोर, कोर परत है, ये कोर लेयर है, ठीक है, इसका अध्ययन नहीं करना हमें। दूसरा आप यहाँ पे देख रहे हो हल्का ऑरेंज कलर की जो लेयर है, इसके बाद वाली लेयर जो है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, रेडियोधर्मी क्षेत्र यानी रेडिएशन वाला क्षेत्र है ये सूरज का, ये सेकंड वाला होगा स्टेप आपका। और इसके बाद वाला एक देख पा रहे हैं आप लोग, एक ये वाला क्षेत्र जो है हल्का येलो कलर में दिखाया गया है, इसको हम लोग बोलेंगे क्या, इसको बोलते हैं संवहन क्षेत्र, यानी ये वाला हिस्सा जो आप देख पा रहे हैं, ये तीनों की तीनों परतें हैं जो ये सूरज की अंदरूनी यानी आंतरिक परतें हैं। जैसे ये तीन परतें पृथ्वी की हैं, यानी अंदर की बात कर रहे हैं हम लोग, जहां पे पृथ्वी पे हम लोग खड़े होकर बात कर रहे हैं उसके नीचे की परतों की बात कर रहे हैं ना, ऐसे ही ये तीन परतें हैं सूरज की इंटरनल, ठीक है। इसके बारे में तो काम करना ही नहीं है किसी भी मिशन को, तो ये तीन इंटरनल परतें हैं, इनके बारे में आप याद रख लेंगे कौन कौन सी हैं। एक है कोर, दूसरे नंबर की क्या होगी आपकी, वो होगी रेडिएशन क्षेत्र, और तीसरा आपका क्या होगा, संवहन क्षेत्र। तो इनके बारे में तो आपको कर देना है कि ये नहीं करेंगे। अब काम किस पे करेगा मिशन, इसके बारे में जानकारी हासिल करेगा। इसके बाद आपका जस्ट इसके बाद ये वाला क्षेत्र आपको हल्का व्हाइट कलर का दिखाई देगा, इतनी सी लेयर है पतली सी, और इसको बोलते हैं हम लोग प्रकाश मंडल यानी फोटोस्फेयर। इसके बारे में हमें जानकारी चाहिए कि भाई इसके बारे में काम करेगा हमारा मिशन। ये इतनी सी परत है, अगर आप देख पा रहे हैं पतली सी, इसका नाम है फोटोस्फेयर और हिंदी में इसको बोलते हैं प्रकाश मंडल। इसके बाद वाली जो परत होगी उसको बोलेंगे वर्णमंडल यानी क्रोमोस्फेयर। और ये तीन आपके लिए बेहद जरूरी होगी। दूसरे नंबर की क्या है, पहला इसका अध्ययन किया जाएगा, दूसरा आपका वर्णमंडल यानी क्रोमोस्फेयर के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, इनकी बात करेंगे कौन कौन से उपकरण ऐसा काम करेंगे। और सबसे बाहरी जो है ये वाला है, इसको बोलते हैं कोरोना, यानी हिंदी में किरीट बोलेंगे। सूरज की सबसे बाहरी परत, सबसे लास्ट वाली जो लेयर है उसका नाम है कोरोना। ये कोरोना वायरस वाला नहीं है, इसका नाम अलग से कोरोना है, ठीक है, बीमारी से इसका कोई कनेक्शन नहीं है। यही सबसे ज्यादा रहस्य वाली परत है। क्यों है? यहाँ का जब आप तापमान देखेंगे, ये वाली है इतनी पतली सी लेयर जो आप देख पा रहे हैं सबसे बाहर में, ये वाली, ये वाली है कोरोना, इसका नाम है, किरीट भी इसको बोलते हैं। और ये सूरज की इतनी ज्यादा गर्म ये परत है और इसीलिए एक रहस्य बना गया, अभी तक भी किसी को पता नहीं चला है कि जब भी अगर हम नॉर्मल बात करते हैं, अगर हमारे सामने आग जल रही है, जितना आग के हम पीछे की साइड जाएंगे तो हमारे, हमें गर्मी कम लगेगी, यानी तापमान कम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पे उल्टा है, कोर से, यहाँ से कोर से सबसे लास्ट में जा रहे हैं, लेकिन यहाँ का जो तापमान होता है वो 1 से लेके 3 करोड़ डिग्री तक पहुंच जाता है, यानी इतना है। इसी के बारे में पूरी दुनिया जानना चाहती है कि ये रहस्य क्या है। और भारत भी इन तीनों के बारे में ही अध्ययन करेगा, किस किस के बारे में, फोटोस्फीयर के बारे में, क्रोमोस्फीयर के बारे में और आपका बाहर वाली कोरोना के बारे में। आज की क्लास को इतना ही रखते हैं। दो इंपॉर्टेंट वीडियो इससे रिलेटेड है aditya L1 से, एक उन सातों उपकरण के नाम और उनका काम क्या होगा, कौन कौन सा उपकरण इन परतों में से किस किस परत के बारे में क्या क्या काम करेगा, किसका काम इमेज भेजने का होगा, किसका काम किस पे निगरानी रखने का होगा, और वो तीन उपकरण जो L1 पॉइंट के बारे में जानकारी करेंगे उसके बारे में एक वीडियो है, वो आप देखेंगे। दूसरा वीडियो आपका होगा कि आखिर हमें ऐसे ऐसे मिशन लाने की ज़रूरत क्यों है, इसका क्या इफेक्ट होगा, क्या-क्या जानकारी हमें मिलेंगी और जानकारी मिलेंगी तो उससे इंसान को क्या फ़ायदा होगा। ये दोनों वीडियो आप अलग से देखेंगे। क्लास में इतना ही डिस्कस करेंगे। अगर आपको क्लास अच्छी लगी है और आपको चीज़ें समझ में आई हैं तो कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स ज़रूर कर देंगे, ताकि मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिले और ऐसे ही बढ़िया बढ़िया वीडियो आपके लिए लेके आऊँ। आज के लिए इतना ही रखते हैं, ध्यान रखेंगे। जय हिंद, जय भारत।